अज़ गाज गाज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो होगा accounting for partnership basic concepts के questions जिसमें हम आपको बताएंगे कि profit and loss appropriation account and partners capital accounts किस तरह से बनाय जाते हैं partnership के अंदर partners के तो इसके लिए आज हम assume करते हैं कि example और उसे हम solve करके बताएंगे कि किस तरह से partnership में partners अपने accounts को prepare करते हैं जिसमें दो account बहुत important रखते हैं first profit and loss appropriation account and second one is partners capital account हम one by one दोनों ही accounts बनाएंगे सबसे पहले हम बनाएंगे profit and loss appropriation account तो यह account बनाने से पहले statement को हम अच्छे से पढ़ेंगे statement आपके सामने हैं आप इसे ध्यान से पढ़ें सभी और मैं आपको पढ़के बतावी दिता हूं इसे समझा दिता हूं कि इसमें क्या लिखा गया है सबसे पहले शीव एंड हरी entered into the partnership on 1st April 2017 यानि कि शीव और हरी दो partners बन जाते हैं एक अपरेल 2017 को और contributing 5 lakh and 2 lakh respectively यानि कि शीव ने जो पूंजी लगाई है capital इंट्रोड्यूस की है फर्म में 5 लाख रुपे और हरी ने जो बिजनस में लगाए हैं वो लगाए हैं 2 lakh रुपीज 2 lakh रुपे पाटनर्शिप में हरी also introduced 1 lakh रुपीज as additional capital on 1st July 2017 हरी ने 1 lakh रुपे और बिजनस में इंट्रोड्यूस कर दिया as a capital यानि कि अब हरी की capital 2 lakh plus 1 lakh 3 lakh हो गई है they agreed to share profits and losses in the ratio of 3 ratio 2 यानि कि वे लाभानी को 3 अनुपात 2 में बाटते हैं following information is provided regarding the partnership और उन्होंने partnership deed को जब देखा तो उसमें कुछ rules लिखे हुए थे वो इस परकार है number 1 shiv and hurry each are allowed a salary of 5000 per quarter यानि कि quarter का मतलब होता है ती माही ती माही यानि कि साल में 4 बार सभी क्या करते हैं दोनों ही partners withdraw करते हैं personal use के लिए या salary के लिए तो वो हम क्या मानते हैं drawings मानते हैं बट यहाँ पर personal use के लिए नहीं है यहाँ पर उसकी salary दी जा रही है शिव को भी और हरी को भी 5000 रुपीज पर quarter यानि कि साल में 4 बार तो हो जाएगा 20,000 रुपीज each यानि कि शिव ने भी 20,000 रुपे निकाले और हरी ने भी 20,000 रुपे salary के रूप में उनको दिये जाएंगे next point है second वो है interest is to be allowed on capital 8% per annum यानि कि हम पूझी पर ब्याज उन्हें देंगे 8% पूरे साल का यानि कि शिव की जो capital है उस पर भी 8% और हरी की capital पर भी 8% हमें क्या देना है interest on capital provide करना है उसके बाद charged on drawings at 10% per annum और अगर partners ने कुछ पैसा personal use के लिए पैसा निकाला है तो वो से हम drawings मानते हुए उस पर भी ब्याज चार्ज करेंगे 10% यानि कि 10% पूरे साल का उसके बाद बात करते हैं drawings की तो drawings of shiv and hurry during the year were 12,000 and 10,000 respectively it means shiv ने 12,000 रुपे पने personal use के लिए drawing निकाली है और hurry ने 10,000 रुपे personal use के लिए business से withdraw कर लिए है यहाँ पर date mention नहीं है कि shiv और hurry ने पैसे निकाले तो कौन सी date को निकाले है it means यहाँ पर आपको 6 month का interest charge करना होगा यह interest on drawings को ले करके यह बहुत ही important rule है अगर कोई भी partner पैसा withdraw करता है personal use के लिए तो हम उस पर interest charge करते है साल का बट अगर date mention नहीं है तो केवल 6 month का interest ही charge कर सकते है उसके बाद profit as at 31st March 2018 before all the adjustment was 196,000 यहनि कि हमारे जो साल का profit हुआ है जो partners में हमने बाटना है बिना किसी adjustments के यहनि कि जो आपको उपर अभी adjustment उताई गही है इन adjustment को करने से पहले firm का जो लाब है वो है 1,96,000 रुपए तो यह थी है हमारी पूरी statement तो आईए हम जानते हैं कि इससे हम profit and loss appropriation account किस सरह से बनाते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ यह account मैंने पहले त्यार कर रखा है यह है हमारा profit and loss appropriation account इसमें आप देख रहे हो कि सब चीज़ें यहाँ पर बनाई जा चुकी है हर चीज़ यहाँ लिक्की हुई है maps को one by one हर चीज़ explain करूँगा कि यहाँ पर यह किस तरह से दिखाया गया है सबसे पहले इसका परफोर्मा देख लीजिए आप profit and loss appropriation account की दो sides है left वाली है debit side right वाली है credit side debit में सारे expenses आते हैं losses आते हैं firm के और credit side में firm की सारी incomes दिखाय जाती है profits दिखाय जाते है यानि कि यह एक nominal account है नाम मत्र का खता है debit all the expenses and losses credit all the income and gain तो सबसे पहले बात करते हैं partner की salary की जैसा कि statement में बताया गया था जो partners की salary है वो कितनी थी 5000 rupees per quarter यानि कि साल में 4 बर यानि कि 20,000 rupees each तो अब देखिया आप यहाँ पर salary दिखायी गई है two partner salary shiv की दिखायी गई है 20,000 hurry की 20,000 तो firm को total loss कितना हुआ है 40,000 rupees का firm को loss हो गया है तो इस सरह से आपका पहला खर्चा आपने यहाँ दिखा देना है next point जो है हमारा वो है interest on capital को लेकर के है आप यहाँ देख रहे हो interest on capital में shiv का दिखाया गया है 40,000 और hurry का दिखाया गया है 22,000 अब हम जान लेते हैं कि यह interest किस सरह से निकाला गया है तो मैंने यह वरकी note यहाँ दिखाया हुआ है तो आप यहाँ पर इस देख सकते हैं यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि shiv ने जो business में पैसा लगाया था 5,000,000 रुपए उसने बाद में कोई changes नहीं किया पूरा साल उसकी capital 5,000,000 रुपए ही थी तो उसका 8% के हिसाब से एक साल का जो interest on capital बन जाता है वो आ गया हमारा 40,000 रुपीज और बात करें हरी की हरी ने starting में लगाये थे 2,000,000 रुपए बट 2,000,000 तो पूरे साल तो रहे वो तो मिल गया उसको interest कितना 16,000 रुपए बट उसने क्या किया था जुलाई में फिर से 1,000,000 रुपए लगाये थे मैंने आपको स्टेटमें में बताये था कि 1,000,000 रुपए उसने फिर introduce किये है उसकी capital अब 3,000,000 रुपए हो गई थी तो यानि कि जो 1,000,000 रुपए है उस पर सिरफ 9 महीने का व्याज ही लगेगा जो जुलाई से लेकर हमारा मार्श तक चलेगा तो यहाँ पर 6,000 रुपए हो गया 16,002,000 रुपए हो गया उसके बाद यह profits है यह अभी बाद में बताएंगे आपको इससे पहले आज यह हमारी credit side में credit side में आप देख रहे हो सबसे उपर दिया गया है हमारा profit and loss account से जो हमारे इस साल का profit हुआ था तो मैंने आपको statement दिखाये था यह देखे यह रहा 1,96,000 रुपए जो before any adjustment हमारा profit था वो यहाँ पर दिखाया गया है और profit हमने यहाँ पर दिखा दिया 1,96,000 रुपए credit side में क्योंकि यह firm के लिए income होती है उसके बाद बाद करते है interest on drawing की यह firm के लिए क्या है यह भी income है तो कि यह partner से charge किया जाता है अब यहाँ पर interest लिखा गया है 600 और 500 अब यह कैसे निकला है आप सभी ध्यान से देखिए आप इनकी drawings को देखिए सबसे पहले तो जो partners की drawings है शीव और हरी की वो कितनी है 12,000 और 10,000 जिस पर जो interest का rate है वो है 10% तो 12,000 का 10% कितना होता है सब को मालूम है 1200 रुपए बट क्योंकि यहाँ पर drawings की date mention नहीं है तो हम केवल 6 month का charge करेंगे यह निकी half तो 1200 का half कितना हुआ 600 तो यहाँ पर शीव की आगया कितना interest 600 अब बात करते हैं हरी की 10,000 रुपए हरी की drawing कितनी है 1100 रुपए टोटल शीव का 600 और हरी का 500 टोटल हुआ 1100 रुपए तो इस तरह से हमारा profit and loss appropriation account की सारी item यहाँ complete हो जाती है अब बात करते हैं total की जब हम total कर रहे हैं तो आप देखिए credit side में है 1,96,000 और 1100 जबकि debit side में है सिरफ 40,000 और 62,000 रुपए तो आप देखिए रहे हो कि credit side जादा है it means firm को क्या हुआ है profit extra हुआ है तो इसलिए हम वो profit को partners में बाटेंगे कैसे बाटते हैं देखिए आप सभी सबसे वहले matching principle हम यहाँ लेकर चलेंगे 1,96,000 प्लस 1100 total हुआ 1,97,100 total कर दिया हमने credit side का अब debit side में कम है कितना कम है 95,100 अब इस 95,100 के profit को हम दोनों partners में बाट देंगे अब यह बाटेंगे कैसे आपको उपर बताया गया था इनका जो profit sharing ratio है वो कितना है यह देखिए profit sharing ratio है 3 ratio 2 यहनिकि 3,92 में profit को बाटा जाएगा तो इन्होंने क्या किया 95,100 को 3,92 में बाट दिया तो amount आया 57,060 रुपए और 38,040 रुपए तो इस तरह से आपका 2 profits आते हैं और इन दोनों को आप add करके आप अपने कहां दिखाएंगे इन्हें capital account में ट्रांसफर कर दिया जाएगा तो इसलिए यहां लिख दिया है कि to profit transfer to shiv capital account and to hurry capital account 57,060 और 38,040 तो इस तरह से हमारा profit and loss appropriation account बनाये जाता है मैं आपको दुबारा बता दूँ यह account nominal account है नाम मात्र का खाता है इसमें debit में सारे firm के खर्चे आते हैं और credit side में सारी firm की income दिखाई जाती है उसके बाद partners का capital account बनाये जाता है यह है partners का capital account तो partners का capital account आपको बताया भी गया था performa इसकी भी दो sides होती है left वाली debit होती है और right वाली कौनसी होती है credit side होती है देखिए अभी यह account का performa कैसे बनाये गया है सबसे पहला column होता है हमारा date का पहले debit side में आईए date का column होता है जिसमें हम date लिखते हैं कौनसी date को इसमें changes हुए है capital account के अंदर फिर particular में हम नाम लिखेंगे accounts का फिर आते हैं shiv के लिए अलग column बनेगा और हरी की capital के लिए shiv और हरी ने पैसा introduce किया था तो 1 April 2017 को यहाँ पे आ गया by bank account shiv में आए 5 लाख रुपे और हरी में आए 2 लाख रुपे क्योंकि shiv ने लगाए है 5 लाख और हरी ने लगाए थे 2 लाख अब हुआ क्या 1 July को क्या किया हरी ने 1 लाख रुपे और लगा दिये तो 1 July को by bank account फिर से हरी के account में 1 लाख रुपे और add कर दीचिए अब shiv के हो गए 5 लाख और हरी के हो गए 3 लाख रुपे जो उसने क्या किये है business में introduce कर लिए है अब बद करते हैं आगे salary की हम देखते हैं salary कितनी दी जाएगी shiv और हरी की मैंने पहले गल्कुलिट की थी shiv की बनती थी 20,000 और हरी की भी 20,000 दोनों के थे 5,000 रुपीज पर quarter है ना एक quarter में 4 एक quarter मतलब साल में 4 बार यनि की 20,000 रुपे हो गए था पांचों का 20 तो 2020 आगया था दोनों का shiv और हरी का next point है हमारा interest on capital मेंने निकाला था 40,000 रुपे shiv के निकले थे और हरी के निकले थे 22,000 रुपे उसके बाद बाद करते हैं profit की जो हमने appropriation में निकाला था वो profit यहां transfer कर दिया गया है 57,000 60 और 38,000 40 रुपीज और हमारा जो profit हमने बादा है partners में वो यहां पर आ गया है अब बात करते हैं debit side में पहले बात करते हैं 31 March को इन्होंने total drawing कितने निकाली है shiv ने 12,000 रुपे firm से निकाले थे और हरी ने 10,000 firm से निकाले हैं personal use के लिए उसके बाद जो interest on drawings आ जाती है shiv की जो drawings थी 12,000 रुपे उस पर जो interest बनता था 600 रुपे हरी की drawings कितनी थी 10,000 इस पर interest कितना बनता था 500 रुपे तो यह मैंने यहां पर दिखा दिया अब finally अब हम इस account का करेंगे total करेंगे सबसे पहले credit side में आईए credit side की सारी capital के total कर लीजिए तो आएगा 6,060,000 और दूसरी का आएगा 3,080,040 रुपे अब इसको इस set भी लिख दीजिए same total अब जो balance बच गया उसे बोलेंगे two balance CD तो इस साल के end में shiv के कुल कितने रुपे बचे हुए है 6,4460 रुपे 6,4,460 रुपे और हरी के जो total पैसे बचे हुए है capital account में वो होंगे 3,69,540 रुपीज तो ये था capital account का परफॉर्मा नीचे मैंने सारा working note भी दिया हुआ है ये देखे लिए आप सबी किसा से वाले interest on capital है जैसे इस तरह से निकला है आपका ठीक है इंटरस्ट on drawings के बारे मतायद हमें आपको तो ये देखे ये रा इंटरस्ट on drawings 12,600 और 10,000 पर 500 रुपे इस तरह से ये आपका working note होदाता है आपको ये अपना working note भी त्यार कर लेना चाहिए ठीक है तो इस तरह से आपका partners का capital account हो जाता है ये बला और ऐसे ही हम बना सकते हैं partners का ये profit and loss appropriation account तो इस तरह से ये आपकी दोना accounts maintain हो जाते हैं और आपका equation complete हो जाता है